नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया है? टीएल दिया है 75, end P lies in VP, end Q lies in HP, theta equal 30 degree, phi equal to 60 degree. Confusion ये है कि क्वेश्चन इंड पी से स्टार्ट करें कि इंड क्यू से। पहले भी हम क्वेश्चन को क्या करते थे, जब पी और क्यू दोनों से इंक्लिनेशन दिया होता था तो ऐसे में हम उसको दो पार्ट में डिवाइड कर देते थे। मींस मानते थे कि a point inclination to HP means HP के साथ वो इंक्लिनेशन है और वीपी से क्या है, पैरेलल है, उस पोजीशन में आपको प्लान एक्स मिलता था। पहले आप वैसे ड्रा करते थे, फिर उसी में आप ऐड क्या कर देते थे कि लाइन इंक्लाइन टू वीपी, ये एंगल जो आपको फाई मिलता था पैरेलल टू एचपी। फिर दोनों के कॉम्बिनेशन से आप क्या करते थे, एक्स और वाई को वहां पे निकालते थे। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी करना है। वहां स्टार्ट किससे करते थे, थीटा से, यहाँ पे भी स्टार्ट किससे करोगे, थीटा। थीटा मीन्स एचपी का इंक्लिनेशन यहाँ दे रहा है और एचपी जो लाई कर रहा है, एचपी पे जो इंड लाई कर रहा है वो क्या है, इंड क्यू है, तो इसलिए क्वेश्चन में इंड क्यू से स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत ही बेसिक चीज है, किसी क्वेश्चन पे पर्टिकुलर रटना नहीं है कि हमें इंड क्यू से याद करना है, स्टार्ट करना है या इंड पी से। बस आपको जो थीटा वाला एचपी वाले से इंक्लिनेशन से क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं उसी मेथड से करना स्टार्ट करना है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एचपी के साथ जो है वो रिलेशन किसका है, इंड क्यू का, इसलिए आप यहाँ पे इंड क्यू से स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन। इंड क्यू ले लीजिए, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्यू डैश, आप एलिवेशन में ही ले रहे हैं। अब यहाँ पे आपको थीटा कितना दिया है, थर्टी डिग्री। थीटा इक्वल क्या करेंगे, थर्टी डिग्री पे आप एक लाइन ड्रा कर देंगे, थीटा इक्वल थर्टी डिग्री पे एक लाइन ड्रा कर देंगे टीएल। इसकी ट्रू लेंथ अगर कट करेंगे तो यहाँ पे आपको इंड क्या मिल जाएगा, वहां पे आपको क्यू डैश मिल जाएगा। क्लियर है? अगर क्यू डैश का प्रोजेक्शन आप गिराएंगे तो आपको क्या मिलेगा, क्यू मिलेगा। क्यू डैश का अगर आप प्रोजेक्शन गिराएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे क्यू मिल जाएगा। और आपको मालूम है कि जब लाइज इन वीपी बोला है, इंड सॉरी ये अगर पी क्यू डैश था तो ये इंड हमारा क्या हो जाएगा, क्यू डैश, और पी डैश, पी डैश का जो प्रोजेक्शन आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, पी आ जाएगा। अभी आपको मालूम है कि end P lies in VP, end P lies in VP बोला है, मीन्स इंड पी भी हमारा कहाँ पे आएगा, रेफरेंस लाइन पे आएगा। अभी हमको रेफरेंस लाइन पे एक इंड पी मिल गया है, रेफरेंस लाइन पे एक इंड पी मिल गया है, तो यहीं से स्टार्ट करना होगा। अब इस पॉइंट से हम क्या करेंगे, फाइव कितना दिया हमें, सिक्सटी, फाइव कितना दिया है, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी की हम यहाँ पे एक लाइन ड्रा कर देंगे।
फाइव सिक्सटी पे हम एक लाइन ड्रा करेंगे। फाइव सिक्सटी पे हम एक लाइन ड्रा करेंगे। अगर ये इंड हमारा क्या है, P है, तो दूसरा इंड Q होगा, पर उससे पहले हम TL 75 का क्या करेंगे, एक कट लेंगे, तब इस पॉइंट का नाम क्या देंगे हम, Q देंगे। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, लोकस लाइन ले जाएँगे, यहाँ से हम लोकस लाइन ले जाएँगे। क्लियर है? यहाँ से हम एक लोकस लाइन ले जाएँगे। अब उसके बाद हम क्या करते हैं कि जो हमारा ये P Q dash और P है, ये हमें क्या देता है, X देता है, क्योंकि थीटा ले रहे हैं, थीटा HP के साथ इंक्लिनेशन, HP के साथ इंक्लिनेशन पे हमें क्या मिलता है, रेफरेंस लाइन पे प्लान मिलता है, X मिलता है। तो मीन्स ये P dash और Q हमें क्या मिल रहा है, प्लान मिल रहा है, X मिल रहा है। अब हमको क्या करना है, इसी X को नीचे ले आना है, शिफ्ट करना है। तो P point से Q dash वाली दूरी लेके इसको आप क्या करेंगे, ले आएँगे। ये आर्क, ये आर्क का डायरेक्शन आपका कैसा है, ऐसे नीचे आ रहा है। आप ये आर्क ले आएँगे, ये आर्क ले आएँगे, जहाँ पे कट करेगा मीन्स आप Q dash को शिफ्ट, इसको क्या कर रहे हैं आप, फिर यहाँ पे ले आ रहे हैं। ये आ गया क्या आपका Q, यहाँ पे Q dash Q दोनों है। मीन्स आप अगर इस P और Q को मिला दें तो ये आपको क्या मिल गया, प्लान X मिल गया। ये आप इसी X को शिफ्ट करके इधर ले आए हैं। अब अगर इस X का आपको क्या करना होगा, प्रोजेक्शन, इस Q का प्रोजेक्शन ऊपर ले जाएँगे स्ट्रेट, तो आपको क्या मिल जाएगा, इसके प्रोजेक्शन से आपको यहाँ पे Q dash मिलेगा। इस Q dash और P dash को अगर आप मिला देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, Y मिल जाएगा। इस तरह के दोनों क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप थोड़े से कंफ्यूज होके पूरा क्वेश्चन गलत कर सकते हो। क्वेश्चन किस इंड से स्टार्ट होगा, पी या पी से या क्यू से? एचपी का इंक्लिनेशन जिधर से दे रहा है आप करते उधर ही से हैं, स्टार्टिंग उधर ही से करना, थीटा गिवन ही रहेगा, फाइव गिवन ही रहेगा इस टाइप में, तो आप थीटा से स्टार्ट करना। थीटा अगर इंड पी को बोलेगा तो आपको पी से स्टार्ट करना होगा थीटा के साथ, या मीन्स एचपी के साथ रिलेशन अगर इंड क्यू का देगा तो आपको क्वेश्चन इंड क्यू से स्टार्ट करना होगा। क्लियर होगा अब तक?